क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। आ रही है ना? हम्म, हो गया। ओके, सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? सो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा static जीके का सेट नंबर फोर, ठीक है। तो अगर आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ थम्स अप करिए कि आपको आवाज़ प्रॉपर तरीके से पहुंच रही है। सो गुड इवनिंग एंड सबको गुड इवनिंग जी। आज के लेक्चर के अंदर एक मज़ेदार चीज़ ये आएगी कि आपको Static में ना एक टॉपिक के ऊपर भी मैंने क्वेश्चन डाले हैं, वो लास्ट में डाले हैं, ठीक है। और मैं बताऊंगा नहीं अभी क्योंकि वो थोड़ा सा एक सस्पेंस बन के रहना चाहिए, क्योंकि अभी जो CET होगा तो उसके अंदर बैंकिंग एंड एसएससी, रेलवे सबका चीज़ों का मिक्सचर आने वाला है। तो कुछ मैंने ऐसे क्वेश्चन लिए हैं जो आपको हेल्प करेंगे, क्योंकि उसमें जब जीए वाला पार्ट आएगा, जनरल अवेयरनेस वाला पार्ट आएगा, तो उसमें आपको ये चीज़ें मज़ेदार आएंगी, ठीक है। सो देखते हैं जी हमारे बच्चे क्या कह रहे हैं। सो आवाज़ पहुंच रही है सबको? ये तो जवाब ही नहीं आ रहा इनका, क्या दिक्कत है? आने लग गया, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया। ओके जी, good evening, good evening, good evening. चलो जी, सबको क्लियर है आवाज़? चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सर लगाइए, पहला क्वेश्चन लगाइए। सो, पहला क्वेश्चन देखो क्या कहता है। सिंपल क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है ये। Cryogenics is, what is the cryogenics, ठीक है। क्या मतलब है क्रायोजेनिक्स का? क्रायो वर्ड हमेशा मैंने जब भी आपको बताया है, चाहे आप कोई भी क्लास लेते हो, देखो एक चीज़ है मैं आपको बताता हूँ, जब तक आप तीनों क्लासेस प्रॉपर नहीं लोगे ना, Current Affairs की क्लास, जीएस की क्लास और Static की क्लास, आपको पल्ले पड़ना नहीं है, क्योंकि मेरी काफ़ी चीज़ें जो होती हैं वो इंटरलेट करती हैं, क्योंकि जो मैं सुबह की क्लास में बताता हूँ यहाँ पे मैं इंटरलेट करके वहाँ पे बता देता हूँ, ताकि आपका कॉन्सेप्ट पूरा का पूरा आपके पास आ जाए एक दिन में ही। क्या होता है कि जब मैं बताता हूँ कि मैंने करवाया था तो आप कहते हैं कि पता नहीं कौन सी क्लास में करवाया था, तो क्लासेस दोनों तीनों ज्वाइन किया करो, Current Affairs की, जीएस की और ये वाली भी, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखो क्या कहता है, क्रायोजेनिक्स। देखिए क्रायोजेनिक्स का मतलब क्या होता है, what is the meaning of cryogenics? ये वर्ड है क्रायो। क्रायो वर्ड का मतलब क्या होता है? लो टेम्परेचर। बस ये आपको याद रखना है, इतना आपको याद रखना है। क्रायो मतलब लो टेम्परेचर की बात यहाँ पे देखने को मिलेगी, समझ आ गया? क्रायो मतलब लो टेम्परेचर। तो इसमें सीधा सीधा आंसर देख लो क्या बन जाएगा आपका, the scientific study of the very low temperature is called cryogenics. Answer इसमें क्या बनने वाला है आपका, फर्स्ट ऑप्शन बनेगा। आपने सुना होगा, जब भी न्यूज़ सुनते होगे तो आपने सुना होगा जो है क्रायोजेनिक इंजन, क्रायोजेनिक इंजन्स, क्रायोजेनिक समथिंग, कुछ क्रायोजेनिक्स वर्ड से सुनते होगे। तो उसका मतलब क्या है कि वहाँ पे जो फ्यूल है बहुत लो टेम्परेचर के ऊपर गर्म होता होगा, जब लो टेम्परेचर के ऊपर बर्न करता होगा, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन। बाकी जो ऑप्शन है यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है साइंटिफिक स्टडी ऑफ डस्ट, जो पहला, पहला क्वेश्चन है, जो पहला क्वेश्चन है साइंटिफिक स्टडी ऑफ डस्ट, तो उसको आप क्या कहते हो? पेलियनोलॉजी, पेलियोनोलॉजी। अच्छा, यहाँ पे एक बच्चा था जिसने हाई टेम्परेचर लिखा था, और ये जिस एक बच्चे ने हाई टेम्परेचर वर्ड लिखा था, हाई टेम्परेचर। जब भी हाई टेम्परेचर वर्ड आता है ना, तो वहां पे आपको याद क्या करना है? पायरोमीटर। उसमें आपको याद क्या करना है? पायरोमीटर याद करना है। समझ आ गया आप लोगों को? तो क्रायोजेनिक्स का मतलब सी हो गया जी आपका, हाई टेम्परेचर का पायरोमीटर, और डस्ट की स्टडी को, मिट्टी की स्टडी को, जो धूल होती है उसकी स्टडी को आप क्या कहते हो? पेलियोनोलॉजी कहते हो। और दूसरा है स्टडी ऑफ हीट, हीट की स्टडी को आप क्या कहते हो बताइए? यस, ग्रेट, थर्मोडायनेमिक्स कहा जाता है, जहां पे हम हीट एक्सचेंज के बारे में पढ़ते हैं और हीटिंग इफेक्ट के बारे में पढ़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं हम हीट के ऊपर, कॉन्सेप्ट के ऊपर। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है जी आपका? थर्ड ऑप्शन बनेगा। Third option is the right answer, very low temperature. Sir लगाइए अगला दूसरा क्वेश्चन देखियो जी। देखिए जो ये वाले क्वेश्चन होते हैं ये फटाफट पहले आप लगाने की कोशिश किया करो, क्योंकि इसमें आपकी मैक्सिमम रिवीजन है कि आपने कहीं कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। बाकी मैं तो आपको आंसर बताऊंगा ही बताऊंगा। सो वुलर लेक जो है वो कहाँ पे है, सबको पता होगा। ये ये सबसे मीठे पानी की झील है हमारी, the fresh water lake in India. तो fresh water lake in India है, तो ये है क्या? ये है आपकी that is in the Jammu and Kashmir. C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा Jammu and Kashmir, super important, clear. यहाँ पे डल लेक भी देखने को आपको मिलती है, डल लेक भी देखने को आपको मिलती है, सुपर इंपॉर्टेंट, क्लियर हो गया जी। Jammu Kashmir, very good very good, clear. और एक चीज और याद कर लो, यहाँ पे मानसर, मानसर लेक भी है, और यहाँ पे शेषनाग लेक भी है, शेषनाग लेक भी है। तो these are also the lakes in the आपके जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है, क्लियर। और एक और याद करो, बिल्कुल किसी बच्चे ने लिखा है यहाँ पे मानसबल, बिल्कुल मानसबल जो है वो भी कहाँ पे है? अगेन आपकी जम्मू एंड कश्मीर में है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा, Jammu and Kashmir is the right answer. चलिए जी लगाइए सर अगले, अगला क्वेश्चन देखो। <clears throat> रेडियम को, रेडियम की खोज किसने करी थी? इसमें जो सारे ऑप्शन है ना बड़े इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, सारे के सारे बड़े इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। तो यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है रेडियम की खोज किसने करी। रेडियम की खोज जो है एक पर्सन ने करी थी जिनका नाम है मेरी क्यूरी।
मैरी क्यूरी और इनके हस्बैंड पेरी क्यूरी। वैसे तो हम, अ, इनका जो नाम बोलते हैं वो मैरी क्यूरी से ही बोलते हैं कि रेडियम इनका खोज है। अब रेडियम जो है एक जो है रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है। अब रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का मतलब क्या होता है, जहां पे अल्फा, बीटा और गामा रेज निकलती हैं, और रेडियो एक्टिविटी का मतलब जो भी आपका अल्फा बीटा गामा रेज की एक्टिविटी होगी वो रेडियो एक्टिविटी होगा। रेडियो एक्टिविटी को डिस्कवर किसने किया था? हेनरी बेक्यूरल ने किया था। किसने? हेनरी बेक्यूरल ने। ये भी आपको याद रखना है। समझ आ गया। अब बात यहाँ पे ये है कि जो, अ, दो चीजें आपको मैं बताता हूँ, यूरेनियम और आपका यूरेनियम, जो यूरेनियम है एज ए न्यूक्लियर फ्यूल हम यूज करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर, तो ये जो है इसकी ओर पूछी जा सकती है आपको, इसकी ओर होती है pitch blende. Pitch blende is the ore. Clear हो गया आप लोगों को? Pitch blende is the ore, super important. Answer इसमें क्या बन गया जी आपका? ए ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अब यहाँ पे दूसरा वर्ड देखो क्या लिखा हुआ है, न्यूटन। न्यूटन के तीन लॉ है, आपको पता है, इन्होंने बताया हुआ था फोर्स, फोर्स के बारे में चीजों के। और थर्ड लिखा हुआ है एल्बर्ट आइंस्टाइन। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो है एक थ्योरी दी थी जिसे हम क्या कहते हैं, E is equal to M C square. और ये एनर्जी मास रिलेशनशिप जो है ये किसके अंदर आता है आपका, that is, that is in the आपका एल्बर्ट आइंस्टाइन। एल्बर्ट आइंस्टाइन जी को नोबेल प्राइज मिला था, सबको पता है। एल्बर्ट आइंस्टाइन, आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज मिला था। ये नोबेल प्राइज किस चीज में मिला था, ये इंपॉर्टेंट है। ये मिला था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए जो है उनको नोबेल प्राइज मिला था, सुपर इंपॉर्टेंट। और लास्ट वर्ड लिखा हुआ है बेंजामिन फ्रैंकलिन। बेंजामिन फ्रैंकलिन जो है फोर्थ पर्सन जो है, इसने क्या ढूंढा था, चार्ज। चार्ज ढूंढा था, पॉजिटिव है नेगेटिव है। और चार्ज के जो, जो यूनिट होते हैं वो क्या होते हैं, कुलाम। पॉइंट समझ आ गया, चार्ज के यूनिट क्या होते हैं, कुलाम, और कूलम भी कह देते हो आप। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। क्लियर हो गया जी सबको? चलिए सर अगला लगाइए। अगला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, आंसर लगाने की कोशिश करना। बाकी एक सेकंड मैं अभी आपको आंसर बताता हूं इसका भी, तो फटाफट लगाइए जी इसका आंसर क्या बनेगा, इसका क्वेश्चन का आंसर क्या बनने वाला है। यस बताइए, वेरी गुड वेरी गुड। तो क्वेश्चन है जी, Indian navy day, Indian navy day जो है आपका ये कब मनाया जाता है? वेरी गुड, फटाफट आंसर देने हैं। इसमें चारों दिन आपको पता होने चाहिए, चारों के चारों ही बड़े इंपॉर्टेंट हैं। जो आपका इंडियन नेवी डे होता है वो किस दिन मनाया जाता है? <clears throat> हाँ जी, वेरी गुड, चलिए जी बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप। तो ये मनाया जाता है चार दिसंबर को, बिल्कुल चार दिसंबर को हम इसको सेलिब्रेट करते हैं। चार दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सा दिन? That is Indian navy day. तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, फोर्थ, सी ऑप्शन बन गया, दिसंबर फोर्थ। अगर आपसे पूछा नेवल स्टाफ के the chief of naval staff कौन है अभी हमारे एट प्रेजेंट, तो एडमिरल करमवीर सिंह।
करमवीर सिंह जो अभी इनके चीफ हैं, करमवीर सिंह। क्लियर हो गया आप लोगों को? करमवीर सिंह, यस करमवीर सिंह। देखिए क्वेश्चन देखना आ रहा है ना, नहीं इसमें आ रहा है ना मेरा लिखा हुआ, ओके। एडमिरल करमवीर सिंह आएगा, ठीक है। अब यहां पे जो दूसरा ऑप्शन देखो क्या कहता है, दिसंबर सात लिखा हुआ है। दिसंबर सात, दिसंबर सात क्या होता है आपका? International civil aviation day, international civil aviation day. Point समझ आया आप लोगों को? अब बात यहां पे याद रखो, सिविल एविएशन के लिए हमारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है ICAO, international civil aviation organisation, जिसके हेडक्वार्टर कहां पे हैं? मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर उसके हेडक्वार्टर है। समझ आ गया आप लोगों को? अब बाकी आप और याद करते हैं, यहां पे लिखा हुआ है जनवरी पंद्रह, जनवरी पंद्रह, जनवरी पंद्रह को क्या होता है? पंद्रह जनवरी को ये होता है आर्मी दिवस, आर्मी दिवस होता है, आर्मी डे देखने को आपको मिलता है। और बात आपसे पूछी जा सकती है कि इनके जो आर्मी आर्मी के हमारे चीफ है उनका नाम बताइए। अभी एट प्रेजेंट मनोज मुकुंद मुकुंद नरावने, अभी जो हमारे हमारे आर्मी के चीफ हैं उनका नाम है ये मनोज मुकुंद नरावने। समझ आ गया? और लास्ट एक और याद करते हैं, आपका ऑप्शन कौन सा रह गया? हाँ, अक्टूबर एट रह गया। अक्टूबर एट जो है आपका वो क्या बन गया जी आपका? Air force day, air force day देखने को आपको मिलता है। और एयरफोर्स के जो चीफ है हमारे कौन है? बिल्कुल सही है जी, राकेश कुमार, राकेश कुमार भदौरिया। यस, राकेश कुमार भदौरिया, ये हमारे चीफ हैं एयरफोर्स के। तो सारे के सारे आपको क्लियर हो गया होगा। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? सी ऑप्शन बन गया जी आपका, दैट इज नेवी डे होता है दिसंबर चार को। Very good, very good, clear. तो आज बच्चे बड़े कम से लग रहे हैं मुझे, मजा सा नहीं आ रहा, मोराल नहीं डाउन होना चाहिए मेरा, मैंने आपको पहले बताया हुआ है। सो मोराल कैसे अप होगा? लाइक और दोस्तों को शेयर। समझ आ गया? तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा। लगाइए सर अगला क्वेश्चन लगाइए। यार हम इतनी मेहनत करते हैं यार तुम्हारे ऊपर, तुम नहीं कर सकते एक लाइक और दूसरे को अपने दोस्तों को बताना। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, the instrument use to measure pressure. Question क्या कह रहा है, प्रेशर मापने के लिए यंत्र कौन सा होता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। प्रेशर जो है एयर, एयर का प्रेशर की बात चल रही है यहाँ पे, एयर प्रेशर की बात कर रही है, ठीक है। तो ये जो है इंस्ट्रूमेंट सारे ही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या बनेगा आपका फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, barometer. Barometer is the right answer, barometer. समझ आ गया? बैरोमीटर क्या बनता है जी? बैरोमीटर है जो आपका एयर प्रेशर को मापता है। अब बात यह है कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, वायुमंडल दाब होता है, उसका जो यूनिट होता है वो होता है बार, या फिर आप टॉर कह देते हो, क्लियर। और जो बैरोमीटर है ये किसने डिस्कवर किया था? टॉर से ही याद करो, टॉरिसेली।
टॉरिसेली ने डिस्कवर किया था। अब अगर मैं कहूं कि ये कोई आपका जो बैरोमीटर है, बैरोमीटर की रीडिंग एकदम से नीचे गिर गई तो इसका मतलब क्या हो गया, तूफान आने वाला है। क्लियर। उसके बाद जो बैरोमीटर की रीडिंग धीरे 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 नीचे गिर रही है तो मतलब रेन, बारिश आएगी। और अगर मैं कहूं कि बैरोमीटर की रीडिंग जो है धीरे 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 ऊपर जा रही है तो इसका मतलब आसमान साफ है, क्लियर वेदर है। समझ आ गया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, बी ऑप्शन बनेगा। Second option is the right answer. Clear हो गया। अब यहाँ पे दूसरे इंस्ट्रूमेंट भी है, वो याद करो, क्योंकि मैंने आपको बता देता हूं, आप कोई भी exam की तैयारी कर रहे हैं ना, ये बेसिक चीजें हैं जो आपको exam में पूछी जाती है। क्लियर हो गया। चलिए जी अगला इसमें देखते हैं, अभी क्वेश्चन चेंज करना, तो इसमें ऑप्शन देखिए जी आगे क्या है। तो ऑप्शन देखो क्या कहता है इसमें, एनीमोमीटर लिखा हुआ है। तो पहला वन है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर जो होता है ना, जो हवा होती है, हवा विंड, उसकी स्पीड, वेलोसिटी, डायरेक्शन किधर किधर जा रहा है वो मापने के लिए आपको काम आता है। क्लियर हो गया। दूसरा हो गया, तीसरा, तीसरा देखते हैं हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर क्या होता है, humidity. What is the meaning of humidity? नमी जिसे आप कहते हो, नमी कहते हो, मतलब नमी का मतलब क्या हो गया कि हवा के अंदर पानी की वैल्यू कितनी है वहां पे। क्लियर। और लास्ट आपका थर्मोमीटर, थर्मोमीटर टेम्परेचर की बात आ गई यहाँ पे, टेम्परेचर को मापने के लिए। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, बी ऑप्शन बन गया। Yes, very good, B option is the right answer. Sir लगाइए अगला। <clears throat> देखिए जी अगला question, tomato festival is celebrated is in which country? Important है, मूवी में देखा होगा, आ, जो तीन दोस्तों की मूवी है, I don't know the name actually, मैं भूल गया, बट मेरी फेवरेट मूवी है, one of the favourite movie है, जिसमें वो तीन एक्टर स्पेन में जाते हैं, तो लास्ट सीन में टोमेटो का सीन होता है, वो मतलब होली टाइप खेलते हैं वहाँ पे। तो वो जो है आपकी क्या है, that is Spain. Sixth question का आंसर क्या बनेगा, टोमेटो, टोमाटिनो कुछ कहते हैं वहाँ पे। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, स्पेन। और स्पेन के अंदर एक और फेस्टिवल होता है, एक और फेस्टिवल है, पता है कौन सा? आप आपको हैरान मानोगे, अनियन ईटिंग, मतलब क्या हो गया, प्याज खाने का भी फेस्टिवल है वहां पे। क्लियर हो गया। तो इसका मतलब क्या बन गया जी आपका आंसर, बी ऑप्शन बनेगा, Spain is the right answer. अब बात यहां पे ये है स्पेन, स्पेन की जो कैपिटल है वो है मैड्रिड, करेंसी क्या है, यूरो, करेंसी क्या है, यूरो। क्लियर हो गया सबको? तो आंसर इसमें क्या बनेगा, answer is B option, Spain is the right answer. Yes. चलिए जी, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, बिल्कुल। <laughs> चलिए जी आगे सातवां क्वेश्चन लगाइए सर, क्वेश्चन सातवां, the industrial revolution is has led to.
देखिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कौन सी सदी में आया था? फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में देखने को मिला था। और पहला कहाँ पे आया था? आपके यूके के अंदर, यानी कि यूरोपियन देशों के अंदर आया था, उसमें भी ब्रिटेन के अंदर आया था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, जिसने बहुत ही ज़्यादा इंडस्ट्रीज की भरमार कर दी थी। आपके बंदूकें बन रही हैं, शिप बन रहा है, कुछ ना कुछ बन रहा है। जब आप इतनी ज़्यादा चीज़ों की डिमांड करेंगे, इतनी ज़्यादा चीज़ों की आप बनाएंगे, तो इसका मतलब क्या हो गया, एटमॉस्फेयर के भी ऊपर असर पड़ने वाला है। एटमॉस्फेयर का असर पड़ेगा तो मतलब क्या बनने वाला है, आपका पोल्यूशन बढ़ेगा। तो इसका क्वेश्चन क्या बन गया जी, सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, pollution. That means second option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। सेकंड ऑप्शन इंक्रीज पोल्यूशन, ये मार्क कर देना, ये भर के, ये वाला यही भर के दो। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, increase pollution is the correct answer. सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, बी। बिल्कुल ये एक्सप्लॉयटेशन देखने को आपको मिलेगी। और आपको पता है, मैंने आपको कितनी बार बताया है कि आपको पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए जो है आपको जैसे कंजर्वेशन करना पड़ेगा, कंजर्वेशन आपके ट्रीज लगाने पड़ेंगे, पेड़ पौधे लगाने पड़ेंगे। अब पेड़ पौधे लगाने से मेरे को एक मूवमेंट याद आती है जो आपने सुनी होगी, उत्तराखंड के अंदर एक मूवमेंट चली थी, that is called Chipko movement. Chipko movement में क्या था कि जिसमें आपके ट्रीज वगैरह जो काटते थे ना, उसको काटने ना देते थे, उसको मतलब हक करके रह, चिपक जाते थे, हक कर लेते थे ट्रीज को काटने से पहले, ठीक है, मतलब काट काटने नहीं देते थे। वो मूवमेंट जो स्टार्ट करी थी उत्तराखंड में, वो किसने स्टार्ट करी थी, सुंदरलाल बहुगुणा जी ने, सुंदरलाल बहुगुणा, बहुगुणा, ठीक है। आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, सेकंड ऑप्शन बन गया। नेक्स्ट लगाइए, Tata Institute of Fundamental Research, T I F R, T I F R, Tata Institute of Fundamental Research जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, फटाफट आंसर दीजिए इसका जी। ये मैथमेटिक्स और साइंस की फील्ड में जो रिसर्च होती है वो ये लोग करते हैं, Tata Institute of Fundamental Research. ये कहाँ पे है जी, ये है महाराष्ट्र के अंदर। बी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। महाराष्ट्र की कैपिटल इज मुंबई एंड जो ठाकरे जी हैं वो क्या हैं इनके uh, जो I mean to से सीएम है। और उसके बाद आंसर देखते हैं यहाँ पे क्या बन गया जी आपका, बी ऑप्शन बन गया। और एक और याद करो, संदीप त्रिवेदी, संदीप त्रिवेदी जो हैं वो इनके टी आई एफ आर के डायरेक्टर जनरल हैं। संदीप त्रिवेदी टी I F R के डायरेक्टरेट जनरल हैं। 1945 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, 1945 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। क्लियर हो गया जी सबको? यस। ये मजा मजा आता है जब फटाफट टक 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 आपके आंसर आ रहे होते हैं, ठीक है। और भी ज्यादा आंसर देने हैं और जोश से आंसर देने हैं आपको। Answer is B option, that is Maharashtra. और भाई किसी की पार्टी पूटी का नाम मत लिया करो, ये मत नाम लिया करो, कुछ ऐसे वैसी चीजें, बेकार की बातें मत किया करो। चलिए जी आगे। <clears throat> हु इन्वेंटेड पेनिसिलिन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगेन। पेनिसिलिन जो है आपको किसने डिस्कवर करी थी? पेनिसिलिन जो है ये स्टार्ट डिस्कवर करी गई थी पेनिसिलिनियम नोटेटम, ये क्या है? एक फंगस है। ये क्या है? एक फंगस है। और इसको ढूंढा किसने था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जी ने ढूंढा था। तो ऑप्शन क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। और ये पेनिसिलिन है क्या? एंटीबायोटिक, यानी कि बैक्टीरिया की ग्रोथ को खत्म करती है। अब यहाँ पे आपको पूछा जा सकता है कि फंगस की स्टडी को आप क्या कहते हो? फंगस की स्टडी को हम क्या कहते हैं? माइकोलॉजी कहा जाता है, माइकोलॉजी। और ऐसी फंगस जो आप खाते हो पेट भर भर के, that is mushroom. Mushroom is the edible fungus, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर? अब यहाँ पे दो तीन बंदों के नाम और लिखे गए हैं, जैसे कि आपका Louis Pasteur, very important question है। लुइस पाश्चर, पाश्चर ने क्या किया था? पाश्चराइजेशन ऑफ मिल्क, मैंने आपको बताया था। पाश्चराइजेशन ऑफ मिल्क का मतलब क्या होता है? दूध को ऐसे टेम्परेचर के ऊपर गर्म कर दो कि जिसमें सारे के सारे बैक्टीरिया खत्म हो जाएं। ठीक है, देखिए मैं Static के अंदर जो है ना साइंस को भी रिलेट कर रहा हूं, इसीलिए रिलेट कर रहा हूं क्योंकि कुछ कुछ भी आ सकता है पेपर में। ठीक है, पाश्चराइजेशन ऑफ मिल्क का मतलब क्या होता है? दूध को ऐसे टेम्परेचर के ऊपर गर्म करो, 62.8 डिग्री सेंटीग्रेड होता है 30 मिनट के लिए अगर आप गर्म कर रहे हो दूध को, जस्ट 71.7 डिग्री सेंटीग्रेड है 15 सेकंड के लिए। अगर आप इतने टेम्परेचर के ऊपर दूध गर्म कर देते हो तो इसका मतलब क्या हो गया कि वहां पे जितने भी बैक्टीरिया हैं वो सारे खत्म हो जाएंगे। क्लियर हो गया जी। और लास्ट एक वर्ड है, अच्छा एक चीज और है, लुइस पाश्चर ने एक वैक्सीन ढूंढी थी रेबीज के लिए, रेबीज वैक्सीन ढूंढी थी। और रेबीज किसके काटने से होती है? अगर किसी कुत्ते को, डॉग को जो है रेबीज हो रखी हो और वो आपको काट ले तो आपको रेबीज हो सकती है। और रेबीज में आपको जो है पानी से डर लगने लग जाता है, इसीलिए रेबीज को हम हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइड्रोफोबिया भी इसको कहा जाता है। और लास्ट देखो जी, एडवर्ड जीनर। एडवर्ड जीनर जो है इन्होंने पहली वैक्सीन स्मॉल पॉक्स के लिए ढूंढी थी। एडवर्ड जीनर ने पहली वैक्सीन ढूंढी थी, that is for the small pox. और स्मॉल पॉक्स जो है वर्ल्ड में सबसे पहली बीमारी जो खत्म कर दी गई थी, पहली बीमारी जो, जो वर्ल्ड में पहली बार खत्म करी गई थी। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? वन ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट लगाइए सर। दसवां क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, टेंथ क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। National tuberculosis institute is located in, national tuberculosis institute is located in. अब ट्यूबरक्लोसिस जो है टीबी, टीबी का जो बैक्टीरिया भी पता होना चाहिए। ये इंस्टीट्यूट चलो हम बात करते हैं, ये इंस्टीट्यूट है कहाँ पे? यस वेरी गुड, तो ये है जी कर्नाटक के अंदर। ये कहाँ पे है? कर्नाटक के अंदर देखने को आपको मिलता है। वेरी गुड, क्लियर। और एक चीज आपको बताता हूं, इसके जो डायरेक्टर हैं वो भी आपसे पूछा जा सकता है, N Somakeshwar, N yes Somasekhar, N Somasekhar इसके डायरेक्टोरेट जनरल हैं। किसके? ट्यूबरक्लोसिस इंस्टीट्यूट के। क्लियर हो गया। और एक चीज आपको याद करनी है ट्यूबरक्लोसिस के लिए, टीबी के लिए, इसका बैक्टीरिया याद करो। इसका बैक्टीरिया कौन सा है? That is mycobacterium Mycobacterium tuberculosis. अब इसके लिए वैक्सीन याद करो, बीसीजी वैक्सीन आती है जो बच्चे को जन्म देते ही देते हैं हम, दैट इज बैसिलस, ये वैक्सीन है, दवाई है इसके लिए, बैसिलस कालमेट और ग्यूरिन, ये दो बंदे हैं जिन्होंने ढूंढा था, कालमेट और ग्यूरिन ने इसको ढूंढी थी बीसीजी वैक्सीन को। अब क्या होता है, जो मिल्क होता है, दूध जो होता है, अगर कई बार क्या होता है कि काऊ के काऊ को भी टीबी हो रखी होती है, हम क्या करते हैं दूध निकालते हैं, कई लोग ऐसे ही पी लेते हैं, कहते हैं बड़ा हेल्दी है जी, सीधा पिया है, मतलब वही अपनी फिर रिलीजियस बातें करने लग जाते हैं, ऐसे नहीं होता वैसे होता है। एक्चुअली क्या होता है कि अगर आपको पता ना हो कि काऊ को जो है टीबी है, और टीबी में क्या होगा कि दूध के अंदर भी वो बैक्टीरिया आएगा, अगर आपने वो पी लिया, इससे क्या होगा आपको, मतलब आपको भी टीबी हो सकता है। इसीलिए दूध को हमेशा उबाल दे के ही पीना चाहिए। या फिर जैसे आपके पैकेट होते हैं उसमें ऑलरेडी पास्चराइजेशन ऑफ मिल्क होता है जो हमने डिस्कस किया था, उसको आप सीधा पी सकते हो। लेकिन अगर आप जो दूध वाले होते हैं उनसे आप ले रहे हो तो उसको तो उबालना ही पड़ेगा आपको पीने से पहले। समझ आ गया? तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, दैट इज सी ऑप्शन बन गया, Karnataka is the correct answer, C option. Yes, 24 March TB day होता है। अच्छा चलो एक क्वेश्चन बताओ, बिल्कुल सही है। <laughs> चलो जो मैंने क्वेश्चन पूछना था वो विकी विकी ने बता दिया है कि चलो आप बता सकते हो। दो क्वेश्चन चलो पूछता हूँ, बीच में दो आंसर बच्चों ने दे दिए हैं। हमारा टीबी डे किस दिन होता है या मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। दूसरा बताओ इंडिया टीबी को कौन से साल तक जो है बीट करेगा, कौन से साल तक बीट करेगा। समझ आ गया? बड़े होशियार हो गए हो तुम लोग, ठीक है, होशियार इसीलिए हो गए हो, जो मैं क्वेश्चन पूछने वाला होता हूं तो पहले ही आंसर आने लग जाते हैं, वो मजा आता है कि यस, मतलब आप पार्टिसिपेट करते हो ना और भी ज्यादा मजा आता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन। सर लगाइए अगला question. The author of book my experiment with truth is, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है जी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है, ये ऑटोबायोग्राफी है। ये ऑटोबायोग्राफी किसकी है? ये महात्मा गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी है। किसकी? महात्मा गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी है। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका, सी ऑप्शन बन गया। सो ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, सी ऑप्शन बन गया। Mahatma Gandhi is the correct answer, Mahatma Gandhi is the correct answer. Super important question है। महात्मा गांधी जी की जो ये बुक थी, एक न्यूज़पेपर था उसमें, मतलब न्यूज़पेपर था उसमें कुछ कुछ चीजें छप के आती थी, और वो कौन सा था, नवजीवन। तो आपको मैं बता देता हूं महात्मा गांधी जी की बुक्स जो हैं, एक तो यंग इंडिया है, यंग इंडिया तो इन्होंने साउथ अफ्रीका के अंदर ही लिखी थी, ठीक है। और एक हरिजन न्यूज़पेपर इन्होंने स्टार्ट किया था, नवजीवन, नवजीवन में आता था लिख के, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ की चीजें लिख के आती थी। ये सारी चीजें आपको याद रख लेनी है, क्लियर। ये महात्मा गांधी जी के साथ लिंक करती हैं। और इसमें एक ऑप्शन रह गया जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, पहला ऑप्शन जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो हैं हमारे देश के पहले एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं, हमारे देश के पहले एजुकेशन मिनिस्टर, स्वतंत्र भारत के एजुकेशन मिनिस्टर। और दूसरी बात जहां पे याद करो, उनका एक बुक थी India wins freedom, India wins freedom. और एक और उनका न्यूज़पेपर था, that is Al Hilal, Al Hilal newspaper था। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा right answer, that is Mahatma Gandhi ji is the correct one. लगाइए सर अगला क्वेश्चन लगाइए। सो, अगला क्वेश्चन देखिए, P S L V, P S L V जो है ये क्या है? P S L V that is आपका ये एक लॉन्च व्हीकल है, तो इसका नाम क्या है? That is polar satellite launch vehicle. तो ट्वेल्थ क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बन गया जी आपका one option, P S L V is the first option is the right answer, very very important. Again हमने सैटेलाइट से दो चीजें याद करी थी, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कल भी हमने डिस्कस किया था, परसों भी हमने डिस्कस किया था, अब आपको याद हो गया होगा। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पे है? तिरुवनंतपुरम केरला के अंदर है। और सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ पे है? That is in the Andhra Pradesh, already हम डिस्कस कर चुके हैं। क्लियर? तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? ए ऑप्शन बन गया। अच्छा, इसरो, इसरो के बारे में बात करें तो 15 अगस्त 1969, और इनके प्रेसिडेंट अभी कौन है? के सिवान, और हेडक्वार्टर बेंगलुरु। बेंगलुरु को और क्या कहते हैं? स्पेस सिटी कहते हैं। क्लियर? चलिए जी अगला लगाइए। तेरहवां क्वेश्चन देखो, the science dealing with the study of soil is called. देखिए क्वेश्चन ध्यान से समझना है, अगर सॉइल की स्टडी है, मिट्टी की स्टडी को बोल रहा है, मिट्टी की स्टडी को आप क्या कहते हैं? इसमें कंफ्यूज होंगे, काफी बच्चे कंफ्यूज होंगे दो ऑप्शन के ऊपर, पीडोलॉजी और पीडागोजी। देखिए एक चीज होता है, मतलब मैं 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 खुद तो नहीं कहता, लेकिन आप लोग मुझे कहते हो कि सर आपके पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा है। वो जो पढ़ाने का तरीका होता है ना कि हमारे दिमाग में बसा देना, that is called, that is called pedagogy, जिसको आप पढ़ाने का तरीका कहते हैं। तो वो होता है दूसरा ऑप्शन, जिसको पढ़ाने का तरीका कहते हैं वो पीडोगॉजी होता है। और यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है पीडोलॉजी। पीडोलॉजी जो होता है वो सॉइल की स्टडी होती है। तो इस आंसर इसमें क्या बनने वाला है, तेरहवें का आंसर क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा। कंफ्यूज नहीं होना आपको, आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। और इकोलॉजी क्या होगा? इकोलॉजी क्या होगा? हमारा रिलेशन इन्वायरमेंट के साथ क्या है, दैट इज कॉल्ड इकोलॉजी। और लास्ट ऑप्शन है जी आपका पोमोलॉजी। पोमोलॉजी क्या होता है? फ्रूट्स की स्टडी, फलों की स्टडी को पोमोलॉजी कहा जाता है। क्लियर हो गया? तो आंसर इसमें सीधा सीधा लगाएंगे आप टिक करके A option, that is A option is the correct answer. <clears throat> Next लगाइए जी, Indian Oil Corporation Limited establish in which year. देखिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन जो है न्यूज़ में भी रहता ही रहता है, कोई ना कोई ऑयल कॉर्पोरेशन कंपनी न्यूज़ में रहती रहती होती है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इसके ये कौन से साल में बना था, बता सकते हैं, बता सकते हैं ये इनके। चलो मैं आपको चेयरपर्सन का नाम बताता हूं, तब तक आप आंसर बताइए। इनके चेयरपर्सन का नाम है श्रीकांत माधव वैद्या, श्रीकांत माधव वैद्या।
Shrikant Madhav Vaidya is the right answer. Point समझ आया। अब इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। इसका आंसर आप बताएंगे। क्या बात है जी, क्या बात है, बड़े चतुर हो रहे हो आप लोग, ठीक है। आंसर इसमें क्या बनेगा? 1959, ए ऑप्शन बनेगा 1959। जानबूझ के मैंने इसके सारे ऑप्शन ऐसे रखे थे। 1959 is the Indian Oil Corporation Limited. अगर आपसे पूछा 1969 में तो वो था हमारा इसरो, याद रखोगे आप दोनों। 1959 में आपका 10 साल, इसरो के 10 साल पहले क्या बना था? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड बना था, याद रखना। क्लियर हो गया? बिल्कुल जी, मैंने आपको बताया है जितनी भी चीज़ें हैं, जितने भी चीज़ें हैं मेरी तीनों क्लासेस से कुछ ना कुछ रिलेट करके आपको इधर उधर मिलेगा। तभी जो जितने बच्चे आंसर दे रहे हैं ना फटाफट फटाफट, बाकी भी आंसर दे रहे हैं कि सर ये था वो था, वो किसी ना किसी बच्चे ने Current Affairs की क्लास ली हुई है, कोई ना कोई बच्चा जीएस की क्लास से आया हुआ है और कोई बच्चा static gk से पढ़ रहा है। तो इसका मतलब मैं हमेशा कहता हूँ तीनों क्लासेस लिया करो ताकि आपकी जो है ना जीएस में कोई भी तकलीफ नहीं रहने वाली। इस चीज़ की मतलब आश्वासन मैं देता हूँ। समझ आ गया? चलिए जी, इसका आंसर क्या बन गया? ए ऑप्शन बन गया 1959। वाह जी वाह, आयुष कुमार जी ने तो मतलब Dalai Lama visited India 1959, yes, great great great. अब जो है ला पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, multi dimensional poverty index report जो होती है, ठीक है, तो multi dimensional poverty index report जो होती है वो इसमें से कौन बनाता है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स यानी कि गरीबी कितनी है हमारे देश में, या गरीबी मतलब बहुत सारे इंडेक्सेस होते हैं, आपका लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड कैसा है, आपकी हेल्थ कंडीशंस कैसी हैं, या आसपास में आपको एजुकेशन प्रॉपर तरीके से, ये आपकी पॉवर्टी वगैरह इस चीज़ में देखते देखने को आपको मिलती है मल्टी पॉवर्टी डायमेंशनल इंडेक्स, ठीक है। तो ये कौन बनाता है? बिल्कुल सही जी, ये बनाता है UNDP, United Nation Development Programme. इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे होते हैं? न्यूयॉर्क के अंदर होते हैं। किसके अंदर? न्यूयॉर्क के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। बाकी जो ऑप्शन है वो देखो जी। आ, अच्छा एक और देखिए, यूएनडीपी जो है ना, यूएनडीपी ये दो रिपोर्ट्स और भी देता है। एचडीआई रिपोर्ट देता है that is human development index, और GII that is gender inequality index भी ये प्रोवाइड करता है। क्लियर हो गया जी आप लोगों को? सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। क्लियर? सो इस क्वेश्चन के बाद जो है ना, इस क्वेश्चन के बाद था आपका सरप्राइज, जो मैंने आपको कहा था कि जो आपको हेल्प करेगा करेगा हंड्रेड परसेंट हेल्प करने वाला है। और ये सरप्राइज जो है कल कुछ और नया सरप्राइज आपको कल की मॉर्निंग की क्लास चार ए एम में भी मिलेगा, ठीक है। तो लगाइए सर, सोलहवां क्वेश्चन लगाइए। महा सिक्योर, देखिए जी ये अभी कुछ क्वेश्चन आपको आएंगे, ये आपके जो क्वेश्चंस हैं ये ऐप्स के ऊपर क्वेश्चन हैं, जो बैंक्स ने नई ऐप्स लॉन्च करी हैं उसके ऊपर क्वेश्चन है, समझ आ गया। तो Maha Secure is a mobile banking app, किस बैंक की ये ऐप है? आंसर दीजिए फटाफट, इसका आंसर, इसका आंसर फटाफट दीजिए। <coughs> हाँ जी, तो महा सिक्योर ऐप किसकी है? तो महा से याद रखो, महा मतलब महाराष्ट्र, सिक्योर मतलब पैसा, मतलब बैंक के अंदर पैसा आपका सेफ है। महा सिक्योर मतलब याद करने का तरीका बताया मैंने आपको, Maha secure that is bank of Maharashtra. Answer इसमें क्या बनेगा जी? सोलहवें क्वेश्चन का डी ऑप्शन बनेगा। और अगर आपसे पूछा महाराष्ट्र बैंक के हेडक्वार्टर पूछे तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र के हेडक्वार्टर पुणे के अंदर हैं। आपने गलती से भी मुंबई मत टिक कर देना, ये आपके पुणे के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। सोलह का डी। नेक्स्ट लगाइए जी, सेवनटीन, हाँ सोलह का सत्रह, हाँ जी सत्रह क्वेश्चन लगाइए, सत्रह। Empower, Empower is a mobile banking app, ये किस बैंक की ऐप है? फटाफट बताइए जी, मोबाइल बैंक ऐप बताइए, एम्पावर किसकी है? ये है जी इलाहाबाद बैंक की ऐप। सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। इलाहाबाद बैंक पूछा जाता है, ईयर पूछा जाता है आपसे, 1865 है। 1865 में ये बैंक बना था इलाहाबाद बैंक। अब इलाहाबाद बैंक को आपने कंफ्यूज नहीं करना कि इसके हेडक्वार्टर इलाहाबाद प्रयागराज के अंदर है, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? कोलकाता के अंदर हैं, कोलकाता के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। और जो बच्चे ये सोच के पढ़ रहे हैं कि हाँ हमें ये ऐप्स नहीं पूछी जाएंगी, मैं आपको बता दूं कि सारे एग्जाम कंबाइन हो रहे हैं, तो इससे क्या है, बैंकिंग का भी पोर्शन आपसे पूछा जाएगा और बैंक वालों को आपका एसएससी वाला, बैंक का, रेलवे वाला भी पोर्शन पूछा जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा जी। Next eighteenth question, Cent mobile is an mobile application, ये किस बैंक की मोबाइल एप्लीकेशन है? ये है जी सेंट मतलब सेंट्रल, याद कर लो, सेंट मतलब central, central bank of India की ये है जो है आपकी क्या है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की क्या है ये, हाँ सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की मोबाइल एप्लीकेशन है। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी, एटीन्थ क्वेश्चन का ए ऑप्शन बन गया। A option is the right answer, A option is the correct answer, clear, A option. अब ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कब बना था? 1911 में। और ये ऐसा बैंक था, मतलब जब हमारा बंगाल पार्टीशन के बाद बने थे बैंक, बंगाल पार्टीशन कैंसिल किया गया था, उसके बाद ये बैंक बने थे, क्लियर। और पल्लव मोहापात्रा, पल्लव मोहापात्रा जो हैं इनके चीफ हैं, चेयरपर्सन हैं, चेयरपर्सन है पल्लव मोहापात्रा। हेडक्वार्टर कहाँ पे होंगे? मुंबई के अंदर, मुंबई के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। सर लगाइए अगला, अगला क्वेश्चन देखिए, IndPay, IndPay is a mobile application जो है आपकी कहाँ पे है? इंडपे जो है मोबाइल एप्लीकेशन जो है ये किस बैंक की एप्लीकेशन है? ये एप्लीकेशन है जी आपके बिल्कुल इंडियन बैंक की एप्लीकेशन है। सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। और इसके हेडक्वार्टर बताइए फटाफट, इंडियन बैंक के चेन्नई। नेक्स्ट लगाइए, U mobile, U mobile is a mobile application is which bank? U mobile जो है ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की मोबाइल एप्लीकेशन है। Union bank of India, yes, B option. और इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पे है? मुंबई के अंदर है। कहाँ पे? मुंबई के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। सो ये थे आज कुछ सरप्राइज क्वेश्चन आपके लिए। तो नेक्स्ट क्लास में भी हम कुछ सरप्राइज लेंगे, सुबह चार बजे वाली क्लास में भी कुछ आपको कुछ नया चीज़ देखने को आपको मिलेगी। सो ये थे आज के क्लास के क्वेश्चन। लेक्चर अच्छा लगना है, लगा है, मेरा मोराल अप रखना है तो इसको लाइक ज़रूर करके जाना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। अगर मेरा मोराल अप करना है, मोराल अप करने का मतलब क्या है कि यहाँ पे क्लास में भी आपको दिखेगा कि वो चीज़ दिखेगी, नई नई चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। सो लेक्चर अच्छा लगा लाइक कर देना। और बाकी आपको मैं बता दूं, दो मेरे पेड कोर्सेज आते हैं, आप परचेज कर सकते हैं। द पहला one is the general awareness का टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। इसके अंदर हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। इकतीस तारीख तक आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हो और ये कोर्स ईएमआई के ऊपर भी अवेलेबल है। और दूसरा मेरा कोर्स है जी आपका GS course. GS course क्या है? हमारा थियरी कोर्स है। इसके अंदर हमने पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी बहुत डिटेल में डिस्कस किया है, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली कोर्स मैंने इसको तैयार किया है। ये कोर्स की भी लास्ट डेट आपकी थर्टी फर्स्ट तारीख है और इसमें आप V I P five hundred coupon code use करोगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। V I P five hundred coupon code use करोगे डिस्काउंट मिल जाएगा। अब आप इस कोर्स को परचेज कैसे करेंगे? आपको क्या करना है, StudyIQ ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आपने StudyIQ ऐप डाउनलोड करी, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, चाहे नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स है, बेस्ट सेलिंग कोर्स के साथ व्यू ऑल का बटन दबा देना उसको, तो आपको क्या दिखेगा, तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको दिखेगा GS course दिखेगा, ठीक है। और दूसरा कोर्स है आपका जो आपका टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है, ये आपको लास्ट में दिख जाएगा। क्लियर हो गया। और इस लेक्चर की जितनी भी पीडीएफ्स हैं, जितनी भी मेरी क्लासेस होती हैं, वो सारी की सारी मैं dr vipan goyal के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे मैं शेयर करता हूँ। तो यहाँ पे dr vipan goyal से जुड़ जाना है। सत्तर हज़ार के बच्चों के आसपास इसमें जुड़े हुए हैं। और अगर आपने मेरे साथ पर्सनल कनेक्ट होना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो करना मत भूलो, क्योंकि इंस्टाग्राम के ऊपर मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। समझ आ गया। और अगर आपका कोई भी इशू होता है यहाँ पे मुझे आप मैसेज कर सकते हो और आपको विद इन फोर्टी एट आवर्स जो है उसका मतलब जो चौबीस घंटे के अंदर अंदर ही वैसे तो आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलता है, ठीक है। तो ये थे आज क्वेश्चंस। सो अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो दो मिनट हम बात कर सकते हैं। सो सो गाइस ठीक है, फिर हम चलते हैं और आई होप आपको क्लास अच्छी लगी भी होगी।
<laughs> ओके सो गाइज ठीक है, हम चलते हैं। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हुआ ना, आप मुझे सीधा इंस्टाग्राम के ऊपर डायरेक्ट मैसेज कीजिए। So good luck guys, take care. और सुबह चार बजे Current Affairs की क्लास में मिलेंगे, देन जीएस की क्लास में। Then good luck, take care, bye bye, thank you.